ओम शांति। तेरह फरवरी 2023 के ईश्वरीय महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली का सार। मीठे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, यह गॉड फादरली वर्ल्ड यूनिवर्सिटी है। मनुष्य से देवता, नर से नारायण बनने की। जब यह निश्चय पक्का हो, तब तुम यह पढ़ाई पढ़ सको। प्रश्न है, मनुष्य से देवता बनने के लिए तुम बच्चे इस समय कौन सी मेहनत कर रहे हो, करते हो? उत्तर है, आंखों को क्रिमिनल से सिविल बनाने की, साथ साथ मीठा बनने की। सतयुग में तो है ही सबकी आंखें सिविल, वहां यह मेहनत नहीं होती। यहाँ पतित शरीर, पतित दुनिया में तुम बच्चे आत्मा भाई भाई हो। यह निश्चय कर आंखों को सिविल बनाने का पुरुषार्थ कर रहे हो। प्रश्न है मुरली का, भक्तों की किस एक बात से सर्वव्यापी की बात गलत हो जाती है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। उत्तर में बाबा ने कहा, कहते हैं हे बाबा, जब आप आएंगे तो हम आप पर वारी जाएंगे। भक्ति में गाना गा, आरती गाया करते थे ना, तन मन धन सब कुछ है तेरा, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। तो बाबा कहते हैं वो गाया तो करते थे, अब मैं आया हूँ तो तन को खोने से डरते हैं और मन तो मुझ में लगाते नहीं हैं, इस संसार में लगा हुआ है और धन को छुपा कर रखते हैं। तो बाबा कहते हैं कौन सी बात है? कहते हैं हे बाबा, जब आप आएंगे तो हम आप पर वारी जाएंगे, तो आना सिद्ध करता है वह यहाँ नहीं है, है ना? यहाँ नहीं है तब तो कहते हैं ऐसा, और बुद्धि भी ऊपर की ओर जाती है। अच्छा, ओम शांति। बाप रूहानी बच्चों से पूछते हैं कि अपने आत्मा के स्वधर्म में बैठे हो, यह तो जानते हो कि एक ही बेहद का बाप है जिसको सुप्रीम रूह या परमात्मा कहते हैं। एवर प्योर है ना, तो परमात्मा है भी जरूर, परमा, परम पिता है ना। परम पिता माना परमात्मा, परमात्मा, परम आत्मा। यह बातें तुम बच्चे ही समझ सकते हो। पांच हजार वर्ष पहले भी यह ज्ञान तुम सबने ही सुना था। तुम जानते हो आत्मा बहुत छोटी सूक्ष्म है, उनको इन स्थूल नेत्रों से देखा नहीं जा सकता। इन दो नेत्रों से हम दुनिया देख सकते हैं, लेकिन दुनिया रचने वाले को हमें दिव्य दृष्टि चाहिए और दिव्य दृष्टि इस तीसरे नेत्र से देखते हैं उस सृष्टि रचता बाप को और हम खुद को, आत्मा को। लेकिन यह दृष्टि भी हमें वही सृष्टि रचता आए तब हम देख सकें, है ना? तो आत्मा को नहीं देखा जा सकता इन नेत्रों से। ऐसा कोई मनुष्य नहीं होगा जिसने आत्मा को देखा होगा। हाँ देखने में आ सकती है, परंतु दिव्य दृष्टि से और वह भी ड्रामा के प्लान अनुसार जब संगम पर परमात्मा खुद आते, ब्रह्मा तन के द्वारा हमें यह राज समझाते, समझ का तीसरा नेत्र, दिव्य दृष्टि, ज्ञान चक्षु, आत्मा का समझ देते हैं, है ना? तो यह भी ड्रामा अनुसार भक्ति मार्ग में भी इन आँखों से कोई साक्षात्कार नहीं होता, बाबा कहते हैं। दिव्य दृष्टि मिलती है जिससे चैतन्य में देखते हैं। दिव्य दृष्टि अर्थात चैतन्य में देखना। आत्मा को ज्ञान के चक्षु मिलते हैं। बाप ने समझाया है, बहुत भक्ति करते हैं, जिसको नौधा भक्ति कहते हैं। जैसे मीरा को साक्षात्कार हुआ तो डांस करती थी। बैकुंठ तो उस समय नहीं था ना। मीरा को पाँच छह सौ वर्ष हुआ होगा, जो पास्ट हो गया है। अब भल वो डांस करे या कृष्ण के प्यार में जितना भी कुछ उन्होंने किया होगा समर्पण, लेकिन होंगी तो यहीं कहीं जन्म लेकर के कोई स्वर्ग में तो चली नहीं गई होंगी, है ना? ना ही वो परम धाम में जाकर बैठी होंगी। होंगी यहीं कहीं, बाबा कहते हैं ऐसे पाँच छह सौ वर्ष हुआ होगा, जो पास्ट हो गया है, वह दिव्य दृष्टि से देखा जाता है। अभी बाबा हमें समझा दे, समझाइश दे रहे हैं तो हम देख पा रहे हैं। हनुमान, गणेश आदि के चित्रों की बहुत भक्ति करते करते उसमें जैसे लय हो जाते हैं। भल दीदार होगा, परंतु उससे कोई मुक्ति नहीं मिल सकती ना चित्रों के। दर्शन से या कोई सफ़ेद शेर देख लेने से, कोई कन्या को देख लेने से, लेकिन उससे गति, सदगति तो नहीं होती ना। बाबा कहते हैं उससे थोड़े ना मुक्ति, जीवन मुक्ति मिलती है। मुक्ति, जीवन मुक्ति का रास्ता बिल्कुल न्यारा है। भारत में भक्ति मार्ग में ढेर मंदिर होते हैं, वहाँ शिवलिंग भी रखते हैं, कोई छोटा बनाते हैं, कोई बड़ा बनाते हैं। अभी तुम समझते हो, जैसा जैसे तुम आत्मा हो वैसे वह सुप्रीम आत्मा है। साइज़ एक ही है। कहते भी हैं हम सब ब्रदर्स हैं। आत्माएँ सब भाई भाई हैं, बेहद का बाप एक है, बाकी सब भाई भाई हैं। पाठ बजाते हैं ना, बाबा कहते हैं शरीर की आयु बढ़ती है लेकिन आत्मा की थोड़े ना, आत्मा तो बार बार शांति, सुख, प्रेम, आनंद चाहती है ना, क्योंकि आत्मा बच्चा ही है और एक पिता का बच्चे हैं सब, है ना? आपस में सब एक परमात्मा की संतान भाई भाई हैं। बाबा कहते हैं, पाठ बजाते हैं, यह समझने की बातें हैं। यह है ज्ञान की बातें जो एक ही बाप समझाते हैं। जिन्हों को समझाते हैं, वह फिर औरों को समझा सकते हैं। अब बाबा तो घर घर जा कर के नहीं समझाएँगे। घर घर बाबा ने मुरली ज़रूर पहुंचाई है है ना? तो बाबा ने निमित्त बच्चों को चुना है। बाबा कहते हैं, फिर औरों को समझाओ। पहले पहले एक ही निराकार बाप समझा, समझाते हैं। ये कोई ज्ञान मनुष्यों का तो है ही नहीं। तो उनके लिए ही फिर कह देते सर्वव्यापी हैं, ठिक्कर पित्तर में है। यह तो राइट नहीं है ना? एक तरफ़ कहते, बाबा, जब आप आएँगे तो हम वारी जाएँगे। ऐसे थोड़े ही कहते, आप सर्वव्यापी हो। कहते हैं, आप आएँगे तो वारी जाएँगे तो इसका मतलब यहाँ नहीं है ना? मेरे तो आप दूसरा ना कोई। तो ज़रूर उनको याद करना पड़े ना। यह बाप ही बैठ बच्चों को समझाते हैं। इसको रूहानी नॉलेज कहा जाता है। यह जो गाया जाता है, आत्माएँ परमात्मा अलग रहे बहुकाल, उसका हिसाब भी समझाया है कि कैसे संगम पर बाप से हम ज्ञान लेते हैं और फिर हम सबसे पहले बिछड़ के क्या करते हैं, संगम पर ही आकर मिलते हैं। तो बहुकाल से अलग तुम आत्माएँ रहती हो, है ना? फिर संगम पर ही मिलेंगे। तो बाबा कहते, अब बाप के पास आए हो राजयोग सीखने। अभी बाबा की पालना मिल रही है, बाबा के सानिध्य में पल रहे हैं। बाप हमें कल्प बाद आकर के मिलते हैं, है ना? हम भाग्यशाली बच्चे, और इससे अच्छा श्रेष्ठ भाग्य तो है ही नहीं, और ना ही संगम योग से अच्छा योग कोई है, जहाँ हम अपने बाप से मिलते हैं, है ना? तो इस तरह से बाबा कहते हैं, अभी मैं आया हूँ तुमको राजयोग सिखाने। तुम बच्चे आए हो ना बाप के पास, तो बाप तो सर्वेंट है। बड़े आदमी जब सही करते हैं तो नीचे लिखते हैं ओबीडियंट सर्वेंट। बाप सब बच्चों का सर्वेंट है। कहते हैं, बच्चे मैं तुम्हारा सर्वेंट हूँ। ओ बाबा, तुम कितनी हुज्जत से बुलाते हो कि भगवान आओ, आकर हम पतितों को पावन बनाओ। पावन होते ही हैं पावन दुनिया में। यह समझने की बातें हैं, बाकी तो सब हैं कनरस। जो भी भक्ति में हम सुनते हैं कनरस के लिए, उससे हमारी आत्मा की अशुद्धि तो खत्म नहीं होती है ना। हम्म? जब तक बैठे संत महात्माओं के पास गीता शिव पुराण में, तब तक अच्छा लगा, फिर बस वही है ना। तो बाबा कहते हैं और सब कनरस के लिए है।
कि थोड़े समय के लिए अच्छा लगता है कि उस संत ने बहुत अच्छा कहा, है ना? बहुत अच्छा गीत गाया, बहुत अच्छा वृत्तांत सुनाया, बहुत अच्छा एक कथा सुनाई। तो उस कथा से लेकिन कुछ गति तो नहीं, सदगति तो नहीं हुई ना? उस ज्ञान से तो सिर्फ़ कनरस के लिए बाबा कहते यह है godly fatherly world university. God fatherly world university बाबा ने कहा, एम ऑब्जेक्ट क्या है? मनुष्य से देवता बनाना। गॉड लॉर्ड बनाते हैं। बाबा कहते बच्चों को यह निश्चय है कि हमको यह बनना है। जिसको निश्चय नहीं होगा वह स्कूल में बैठेगा क्या? निश्चय होगा तो बैरिस्टर से सर्जन से सीखेगा। एम ऑब्जेक्ट का ही पता नहीं तो आएगा नहीं। तुम बच्चे समझते हो हम मनुष्य से देवता, नर से नारायण बनते हैं। यह है सच्ची सच्ची सत्य नर से नारायण बनने की कथा। कथा क्यों कहा जाता है? क्योंकि पाँच हज़ार वर्ष पहले भी यह नॉलेज सीखी थी तो पास्ट को कथा कह देते हैं। यह है सच्ची सच्ची शिक्षा नर से नारायण बनने की। नई दुनिया में देवताएँ, पुरानी दुनिया में मनुष्य रहते हैं। देवताओं में जो दैवी गुण हैं, वह मनुष्यों में नहीं है। मनुष्य उनको देवता कहते हैं और गाते हैं, आप सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी हो। अपने को कहते हैं, हम पापी, नीच, विकारी हैं। हुँ? देवताएँ कब थे? ज़रूर कहेंगे सतयुग में थे, ऐसे नहीं कहेंगे कलयुग में थे। आजकल मनुष्यों की तमो प्रधान बुद्धि होने के कारण बाप के टाइटल भी अपने ऊपर रख देते हैं। रख देते हैं ना श्री श्री संत बाबा, सतगुरु, ना जाने क्या क्या रख देते हैं, भगवान मानते हैं, है ना? वास्तव में श्रेष्ठ बनाने वाला श्री श्री तो एक ही बाप है, श्रेष्ठ देवताओं की महिमा अलग है, अभी है कलयुग। सन्यासियों के लिए भी बाबा ने समझाया है, एक है हद का सन्यास, दूसरा है बेहद का सन्यास। वो लोग कहते हैं हमने घर बार आदि सब छोड़ा है, परंतु आजकल तो देखो लखपति बन बैठे हैं। हम्म, सन्यास लेने के बाद कितना पैसा कमा रहे हैं, अपनी एक दुनिया ही अलग है। इवन कोई कोई तो ऐसे भी आए हैं सामने कि जिन्होंने अपनी करेंसी तक अलग कर ली थी, हाँ, एक देश में रह करके। तो देखो बाबा कहते देखो लखपति बन बैठे हैं, सन्यास माना सुख का त्याग करना। तुम बच्चे बेहद का सन्यास करते हो क्योंकि समझते हो कि यह पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है, इसलिए इनसे वैराग्य है। वो लोग तो घर बार छोड़ फिर अंदर घुस आए हैं। अभी पड़ोसियों पहाड़ियों आदि पर गुफाओं में नहीं रहते, है ना? कुटियाएँ बनाते हैं तो भी कितना खर्च करते हैं, कैसे आलिशान कुटियाँ बनाते हैं हुँ? तो बाबा कहते हैं गुफा में थोड़े ना रहते हैं तो भी कितना खर्च करते हैं। वास्तव में कुटिया पर कोई खर्चा थोड़े ही लगता है बड़े बड़े महल बनाकर रहते हैं। आजकल तो सब तमो प्रधान है, अभी है ही कलयुग। सतयुग, बाबा कहते सतयुगी देवताओं के चित्र नहीं होते तो स्वर्ग का नाम निशान गुम हो जाता, तुमको समझाया जाता है। अब मनुष्य से देवता बनना है, आधा कल्प भक्ति मार्ग की कथाएँ हैं, सुनकर सीढ़ी नीचे उतरते आए हो, फिर पाँच हज़ार वर्ष बाद एक्यूरेट वही ड्रामा रिपीट होगा। बाबा ने समझाया भी है, किसको ऐसे कहना नहीं है कि भक्ति को छोड़ो। देखो बाबा कहते हैं, जिसका जब टाइम पूरा हो जाएगा तो छूट जाएगी, नहीं तो फिर भक्ति में ही रहना तो फिर भक्ति में ही लौट आएँगे। ज्ञान आ जाता है तो फिर आप ही भक्ति छूट जाएगी, बाबा कहते हैं। हम्म। वैसे भी देखिए, एक केजी से कॉलेज तक आपको केजी वाला टीचर नहीं पढ़ाता है है ना? अलग अलग क्लास में जाकर अलग अलग टीचर पढ़ाते हैं तो अब भक्ति तब छूटेगी ना? बाबा कहते जब ज्ञान आ जाएगा, है ना? तो ज्ञान आ जाता है, आप ही छूट जाएगी, समझते हैं हम आत्मा है। अब बेहद के बाप से हमको वर्षा लेना है। पहले बेहद के बाप की पहचान चाहिए। वह निश्चय हो गया तो फिर हद के बाप से बुद्धि निकल जाती है। गृहस्थ व्यवहार में रहते बुद्धि का योग बाप के साथ लग जाएगा। अब बाप कौन है? क्यों याद करना है? किस बात के लिए और क्या मिलता है? हुँ? तो ये सब क्या, क्यों, कब, कहाँ, तभी तो खत्म होगा। तो बाबा कहते हैं जब हम खुद को आत्मा समझें तब हम उस परमात्मा को समझें, फिर हम हद से ऊपर उठें। तो बाबा कहते हैं इस तरह से खुद ही बुद्धि योग बाप के साथ लग जाएगा। बाप खुद कहते हैं शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करो, हाँ, करते बुद्धि में याद रहे एक बाप की, देहधारियों की याद न रहे, वह होती है जिस्मानी यात्रा। यह तुम्हारी है रूहानी यात्रा, इसमें धक्का नहीं खाना है। भक्ति मार्ग है ही रात, धक्का खाना पड़ता है। यहाँ धक्के की बात ही नहीं, याद करने लिए कोई बैठता नहीं है। भक्ति मार्ग में कृष्ण के भगत चलते फिरते कृष्ण को याद नहीं कर सकते हैं क्या? दिल में तो उनकी याद रह जाती है ना। एक बार जो चीज देखी जाती है तो वह चीज याद रहती है। तो तुम घर बैठे शिव बाबा को याद नहीं कर सकते हो। यह है नई बात। कृष्ण को याद करना वह पुरानी बात हो गई। शिव बाबा को याद, शिव बाबा को तो कोई जानते ही नहीं कि उनका नाम रूप क्या है, सर्वव्यापी भी क्या है, हुँ? कोई बताए ना।
तुम बच्चे जानते हो हम आत्मा का बाप परम पिता परमात्मा हम आत्माओं के समान ही है। जैसे हम आत्माएँ शरीर में हैं और यह शरीर उस आत्मा के द्वारा चल रहा है, यह गाड़ी रूपी शरीर वही आत्मा ड्राइव कर रही है। इसको जब तक वो ड्राइविंग करेगी तब तक चलेगी। तो इस आत्मा को चलाने वाला भी नहीं दिखाई देता, जैसे शरीर को चलाने वाली आत्मा नहीं दिखाई देती, गुप्त है ना। तो इस तरह से याद पता तो है ना, यह तो यथार्थ हम जानते हैं कि आत्मा है, तो ऐसे ही परमात्मा है। बाबा कहते हैं उसको याद करना, जैसे तुम चल रहे हो वैसे वो तुम्हें चला रहा है। हम आत्मा का बाप परम पिता परमात्मा है। आत्मा को परमात्मा कह नहीं सकते, हाँ? आत्मा को परमात्मा नहीं कह सकते। अंग्रेजी में आत्मा को सोल कहा जाता है। एक भी मनुष्य नहीं जो पारलौकिक बाप को जानता हो, वह बाप ही ज्ञान का सागर है। उनमें नॉलेज है मनुष्य को देवता बनाने की। बाप कहते हैं रोज रोज गुहा गुहा बातें सुनाता हूँ, मुख्य बात है याद की, याद ही भूल जाती है। बाबा रोज कहते हैं अपने को आत्मा समझ, बाप को याद करो, मैं आत्मा बिंदी हूँ। कहना नहीं है, समझना है। कहते भी हैं चमकता है अजब सितारा, आत्मा शरीर से निकलती है तो इन आंखों से देखने में नहीं आती है। कहा जाता है आत्मा निकल गई, जाकर दूसरे शरीर में प्रवेश किया। तुम जानते हो हम आत्मा कैसे पुनर्जन्म लेते, अभी अपवित्र बने हैं। हम्म? पाट बजाते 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 बिल्कुल घिसपिट गई है, है ना। तो इस तरह से तुम यह जानते हो कि अब हम अपवित्र बनी हैं। पहले तुम आत्मा पवित्र थी, तुम्हारा गृहस्थ धर्म पवित्र था, धर्म भी पवित्र था, है ना, धर्म कर्म श्रेष्ठ थे। अब दोनों ही अपवित्र बने हैं। जब दोनों पवित्र हैं तो उन्हों की पूजा करते हैं। आप पवित्र हो, हम अपवित्र हैं, वह दोनों पवित्र हैं, यहाँ दोनों अपवित्र हैं, हुँ? धर्म भी और कर्म भी। तो बाबा क्या कहते हैं, अभी पूजा नहीं हो सकती। ठीक, कन्या का बाबा ने कितने बार कहा है कि कन्या जब तक विवाह से पहले उसके सब झुकते हैं, है ना, क्योंकि वो पवित्र रहती है, है ना। फिर जब शादी हो जाती है तो उसे सबके सामने झुकना पड़ता है, क्योंकि वो अपवित्र हो जाती है ना, विकारों में चले जाती है। तो पहले वो विकारों में नहीं जाती, इसीलिए उसके सामने सब झुकते हैं। तो इस तरह से बाबा कहते हैं कि आप पवित्र हो, हम अपवित्र हैं, ऐसे पूजा करते हैं, और वह दोनों पवित्र, यहाँ दोनों अपवित्र। तो क्या पहले पवित्र थे फिर अपवित्र बने या पवित्र ही जन्म लिया? क्वेश्चन। बाप बैठ समझाते हैं, पहले तुम आत्माएं आपे ही पवित्र पूज्य थी, फिर आपे ही पुजारी अपवित्र बने हो। जब देवी देवता त्रेता का ड्रामा खत्म हो जाता है आत्माओं का पार्ट तो फिर देवी देवता वाम मार्ग में गिर मनुष्य के उसमें आ जाते हैं, है ना? काम विकार में गिर, काम चिता पर बैठ काली हो जाती हैं तो विकारों से फिर होने लग जाते लेकिन एकदम द्वापर शुरू होते ही नहीं एकदम तमो प्रधान बन जाते धीरे धीरे गिरते हैं। तो बाबा क्या कह रहे हैं कि आत्मा यहाँ पे ही पवित्र पूज्य थी, फिर आप ही पुजारी अपवित्र बनी हो, चौरासी जन्म लिए हैं। सारे वर्ल्ड की हिस्ट्री, ज्योग्राफी तुम जानते हो कौन कौन राज्य करते थे, कैसे राज्य मिला, यह हिस्ट्री भी तुम जानते हो और कोई नहीं जानता। बाबा कहते, तुम भी अभी जानते हो, आगे नहीं जानते थे, पत्थर बुद्धि थे। रचता और रचना के आदि मध्य अंत की नॉलेज नहीं थी, नास्तिक थे। अभी आस्तिक बनने के, बनने से तुम कितने सुखी बन जाते हो। तुम यहाँ आए ही हो, यह देवता बनने के लिए इस समय बहुत मीठा बनना है। तुम एक बाप की संतान भाई बहन ठहरे ना, क्रिमिनल दृष्टि जा ना सके, है ना? भाई भाई के ऊपर कैसे क्रिमिनल दृष्टि हो सकती है? इस समय मेहनत करनी पड़ती है, आँखें ही सबसे जास्ती क्रिमिनल होती हैं। आधा कल्प क्रिमिनल रहती हैं, आधा कल्प सिविल रहती हैं। सतयुग में देवताओं की आँखें सिविल रहती हैं, यहाँ क्रिमिनल रहती हैं। इस पर सूरदास की कथा बैठ सुनाते हैं। बाप कहते हैं, मुझे आना ही पड़ता है पतित दुनिया, पतित शरीर में। हाँ पराए राज्य में, पराए शरीर में आए हैं ना। जो पतित बने हैं उन्हों को ही पावन बनाना है। पावन को पावन आकर बना सकता हूँ क्या? उधर दरकार ही नहीं। तुम जानते हो, कृष्ण और राधे दोनों अलग अलग राजाई के थे। बाबा ने पहले बताया ना कि कृष्ण अलग गाँव का है और राधे अलग की हैं, और राधे और कृष्ण में चार पाँच वर्ष का फर्क है। कृष्ण के बाद राधे का जन्म होता है दूसरे गाँव में, एक ही गाँव में थोड़ी है। तो अलग अलग राजाई के थे। वो प्रिंसेस अलग हैं, ये प्रिंस अलग राज्य के थे, तो प्रिंस प्रिंसेस थे। पीछे स्वयंवर बाद लक्ष्मी नारायण बनते हैं। तो फिर उन्हों की डिनाइस्टी गाई जाती है, संवत भी उनसे कहा जाएगा। सतयुग की आयु ही लाखों वर्ष कह देते हैं। बाप कहते हैं 1250 वर्ष रात दिन का फर्क हो गया। रात ब्रह्मा की आधा कल्प, फिर दिन ब्रह्मा का आधा कल्प। 1250, 1250, 1250 और 1250, ऐसे चार भागों में इक्वल एक एक युग बटा हुआ है, जिसमें आधा कल्प सुख है।
सतयुग और त्रेता, है ना? एक में आठ राजाई हैं और एक में बारह हैं। हम्म? तो बाबा कहते हैं कि फिर बाबा ने इक्कीस और बयालीस भी बताई है ना? तो सबसे जास्ती जन्म और सबसे जास्ती मृत्यु कलयुग में बाबा ने बताए, क्योंकि फास्ट जाते हैं और विकारों से भी होते हैं, है ना? तो इस तरह से बाबा ने बताया है कि ब्रह्मा की रात और ब्रह्मा का दिन, आधे कल्प ब्रह्मा का दिन और आधे कल्प ब्रह्मा की रात। तो बाबा ने कहा, ज्ञान से है सुख, भक्ति से है दुख। यह सब बातें बाप बैठ समझाते हैं। जैसे ही हम दुखी होते हैं <laughs> विकारों में गिर के तो भक्ति शुरू हो जाती है ना। भक्ति, परमात्मा याद आने लग जाते हैं ईश्वर, लेकिन जानते नहीं। ईश्वर तो अब यहाँ आए ना संगम पे, तभी जब पूरी दुनिया दुखी हो जाए, हर एक आत्मा उस परमात्मा को पुकारने शुरू हो जाए, शांति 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 चाहिए, है ना, तब। ऐसे थोड़ी कि एक दुखी होंगे, आधी प्रजा दुखी होएगी और आ जाएँगे। सबको ही जाना है ना लेकर के साथ में, तो उनका ड्रामा भी तो सबके ले जाने का ही है, तो तभी आएँगे। अब बाबा कहते हैं कि यह सब बातें मैं बैठ तुम बच्चों को समझाता हूँ, फिर भी कहते हैं मीठे बच्चों अपने को आत्मा समझो, स्वधर्म में टिको। आत्मा का स्वधर्म क्या है? शांत स्वरूप है। बाप को याद करो, वही पतित पावन है। याद करते करते तुम पावन बन जाएँगे, अंतमति सोगति। बाप स्वर्ग का रचयिता है ना, तो याद दिलाते हैं तुम स्वर्ग के मालिक थे, अभी पतित हो इसलिए वहां जाने लायक नहीं हो, इसलिए पावन बनो। मुझे एक ही बार आना पड़ता है। एक गॉड है, एक ही दुनिया है। मनुष्यों की तो अनेक मतें अनेक बातें हैं, जितनी जबान उतनी बातें हैं। यहाँ है ही एक मत, अद्वैत मत। झाड़ में देखो कितने मत मतांतर हैं, झाड़ कितना बड़ा हो गया है, झाड़ भी दिखाया बाबा ने। सात रोज की भट्टी में पकते हो ना, तो वहां एक मत एक राज्य था। तुम जानते हो हम ही विश्व के मालिक थे, भारत कितना साहूकार था, सोने की चिड़िया था, अब थोड़े ना है। वहां अकाले मृत्यु कभी होती नहीं, यहाँ तो देखो बैठे बैठे यह गया, हम्म, चारों तरफ से मौत है। वहां तुम्हारी आयु बड़ी थी, अभी तुम ईश्वर से योग लगाए मनुष्य से देवता बन रहे हो, तो, तो तुम ठहरे योगेश्वर योगेश्वरी, फिर बनेंगे राज राजेश्वरी। अब अभी हो ज्ञान ज्ञानेश्वरी, फिर राज राजेश्वरी कैसे बने? ईश्वर ने बनाया। अभी तुम जानते हो उन्हों को राजयोग किसने सिखाया? ईश्वर ने। वहां उन्हीं की इक्कीस पीढ़ी राजाई चलती है। वह तो एक जन्म में दान पुण्य करने से राजा बनते हैं, मर गया तो खलास। अकाले मृत्यु तो सबकी आती रहती है, सतयुग में यह लॉ नहीं। वहां ऐसे नहीं कहेंगे कि काल खा गया, एक काल छोड़ दूसरे, एक खाल छोड़ दूसरी ले लेते हैं। काल नहीं खाल, शरीर रूपी खाल है ना।
जैसे सर्फ खाल बदलते हैं, वहाँ सदैव खुशी ही खुशी रहती है। जरा भी दुख की बात नहीं है, कोई किसी को दुख देता ही नहीं, क्योंकि वहाँ विकार होते ही नहीं। सब निर्विकारी हैं, चाहे राजा हो और चाहे नौकर हो, है ना? तो तुम सुखधाम का मालिक बनने के लिए अभी पुरुषार्थ कर रहे हो। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी सबका सहारा। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला, बाबा ने कहा इस पुरानी दुनिया से बेहद का संन्यास करना है, शरीर निर्वाहार्थ कर्म करते रूहानी यात्रा पर रहना है, कर्म करते परमात्मा की याद में रहना है। दूसरा, पुरुषार्थ कर आंखों को सिविल जरूर बनाना है। एम ऑब्जेक्ट बुद्धि में रख बहुत बहुत मीठा बनना है। वरदान है वरदानी बाप का, हर कदम में पद्मों की कमाई जमा करने वाले समझदार ज्ञानी तू आत्मा भव। समझदार ज्ञानी तू आत्मा वह है जो पहले सोचता है फिर करता है। जैसे बड़े आदमी पहले भोजन को चेक कराते हैं फिर खाते हैं। तो यह संकल्प बुद्धि का भोजन है, इसे पहले चेक करो फिर कर्म में लाओ। संकल्प को चेक कर लेने से वाणी और कर्म स्वतः समर्थ हो जाएंगे, और जहां समर्थ है वहां कमाई है। तो समर्थ बने हर कदम अर्थात संकल्प, बोल और कर्म में पद्मों की कमाई जमा करो। यही ज्ञानी तू आत्मा का लक्षण है। स्लोगन है, बाप और सर्व की दुआओं के विमान में उड़ने वाले ही उड़ता योगी हैं। बाप और सर्व की दुआओं के विमान में उड़ने वाले ही उड़ता योगी हैं। अच्छा, ओम शांति। आज के बच्चों के लिए जो भी भाई बहन मुरली सुनते हैं उनको तो पता होगा कि आदि मध्य अंत, जो बाबा ने कहा है कि आदि मध्य अंत कहा मैं आकर के तुम बच्चों को बताता हूँ, ज्ञान देता हूँ, तो आदि मध्य अंत क्या है जो जो बाबा ने ज्ञान दिया है, यह क्वेश्चन है। और नहीं पता हो तो आप नीचे में कमेंट बॉक्स पे बताइए, जिससे जिससे पता हो, नहीं पता हो तो फिर हम बताएंगे आदि मध्य अंत किसे बाबा ने कहा। अच्छा, ओम शांति।